mohammed zubair की गिरफ्तारी के बाद United Nation की तीखी प्रतिक्रिया, मोदी सरकार को किया एक्सपोज, कहा भारत में पत्रकारों को नहीं है अभिव्यक्ति की आजादी। जी हां दोस्तों, मैं हूं engineer sneha और आप देख रहे हैं the think. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। हमारे वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया दें और अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। आपको बता दें कि alt news के को फाउंडर mohammed zubair की गिरफ्तारी के बाद अब अंतर्राष्ट्रीय प्रतिक्रिया आनी शुरू हो गई है। alt news के को फाउंडर mohammed zubair, इन्हें delhi police ने गिरफ्तार कर लिया है। इस बात का, इस बात का आरोप लगाकर कि mohammed zubair ने जो 2018 में, मार्च 2018 में जो ट्वीट किया था, उससे धार्मिक भावना आहत हुई है, यह आरोप लगाते हुए उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। इसके पश्चात अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनके लिए समर्थन आ रहे हैं, साथ ही उनके समर्थन में कई संगठन, मीडिया के संगठन, मीडिया से संबंधित संगठन भी जो है उनके समर्थन में आ रहे हैं, उनकी रिहाई की मांग कर रहे हैं। इतना ही नहीं, United Nation के प्रमुख, इनके प्रवक्ताओं के माध्यम से भी इस प्रकार की प्रतिक्रिया आ रही है। mohammed zubair के समर्थन में प्रतिक्रिया आ रही है। mohammed zubair यह फैक्ट चेकिंग के लिए प्रसिद्ध है, साथ ही क्या सच है क्या झूठ है, कौन सी खबर सही है कौन सी खबर गलत है, इस बात को लेकर फैक्ट चेक करते हैं और उन्हें एक अच्छे पत्रकार के तौर पर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखा जाता है। लेकिन जिस प्रकार उन पर कार्रवाई हुई है, जिस प्रकार उनकी गिरफ्तारी हुई है, इस बात को लेकर संपूर्ण देश के अंदर ही नहीं तो देश के बाहर से भी जो प्रतिक्रिया आ रही है वो काफी आश्चर्यजनक है। और भारत के सरकार पर, मोदी सरकार पर अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सवाल उठा रहे हैं। अब आ, सोचने की बात तो यह भी है कि भारतीय जनता पार्टी की वजह से नुपुर शर्मा को हो या नवीन जिंदल को हो, इनकी वजह से जिस प्रकार भारत को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा, उसके पश्चात अब एक और सवाल अभिव्यक्ति की आजादी पर संपूर्ण देश के अंदर ही नहीं तो दुनिया के अंदर उठाते हुए लोग नजर आ रहे हैं और सवाल पूछ रहे हैं कि अब भारत के अंदर अभिव्यक्ति की आजादी है या नहीं। इसी कड़ी में डिगी पब करके एक डिजिटल न्यूज मीडिया ऑर्गेनाइजेशन है और उन्होंने यह मांग की है कि उन्हें रिहा किया जाए। उन्होंने अपने बयान में अपना बयान जारी किया और उसमें उन्होंने यह कहा है कि लोकतंत्र के अंदर भाषण व अभिव्यक्ति की आजादी होती है और इस प्रकार पत्रकारों के खिलाफ कड़े कानूनों का इस्तेमाल करना यह जो है अनुचित कार्रवाई है, यह उचित कार्रवाई नहीं है। साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि mohammed zubair इन्हें रिहा किया जाए क्योंकि उनके लिखने पर या फिर उनके कहने पर या फिर उनके ट्वीट के माध्यम से जो मैसेज आ रहा है ये उनकी अभिव्यक्ति की आजादी है। इस प्रकार ये एक जो प्रतिक्रिया है उनके समर्थन में नजर आ रही है। इतना ही नहीं तो और अन्य संगठनों ने जो है mohammed zubair इनके लिए जो है समर्थन किया है, उनकी रिहाई की मांग की है, delhi police को सवाल पूछे हैं, वही सरकार को भी सवालों के घेरे में खड़े खड़ा कर दिया है। इसी के साथ साथ एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया बोर्ड के अध्यक्ष आकार पटेल, इन्होंने भी उनकी रिहाई की मांग की है। उन्होंने कहा है कि जुबैर को इसलिए निशाना बनाया जा रहा है क्योंकि वह दुष्प्रचार की पोल खोलते हैं, वह माइनॉरिटीज के साथ हो रहे भेदभाव पर आवाज उठाते हैं। उन्होंने आगे यह कहा है कि जुबैर की गिरफ्तारी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार का स्पष्ट उल्लंघन है। साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि अधिकारियों के द्वारा सत्ता का दुरुपयोग हो रहा है और असहमति होने पर सत्ता पक्ष को बर्दाश्त नहीं हो रहा है और इसीलिए यह कार्रवाई की गई है। ऐसा कहना एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया के बोर्ड के जो अध्यक्ष है उनका है। इसी के साथ साथ और भी कई लोगों ने जो है इन mohammed zubair के समर्थन में अपने बयान जारी किए हैं, और जिसमें कि खासकर साउथ एशिया प्रोग्राम के कोऑर्डिनेटर है स्टीवन बटलर, उन्होंने भी अपना बयान जारी किया है। उन्होंने कहा है कि पत्रकार mohammed zubair की गिरफ्तारी भारत में प्रेस की स्वतंत्रता के लिए एक और कम है, जहां सरकार ने सांप्रदायिक मुद्दों पर प्रेस रिपोर्टिंग के सदस्यों के लिए शत्रुतापूर्ण और असुरक्षित वातावरण बनाया है। इन्होंने सीधा-सीधा आरोप लगाया है भारत सरकार पर, मोदी सरकार पर, भारतीय जनता पार्टी की सरकार पर, और उन्होंने यह बताया है कि यहाँ पर पत्रकार जो है या फिर जो प्रेस रिपोर्टिंग होती है उन सद, उनके साथ जो व्यवहार है शत्रुतापूर्ण और असुरक्षित वातावरण यहाँ पर है, ऐसा कहना साउथ एशिया प्रोग्राम के कोऑर्डिनेटर इनका है। इसी के साथ साथ आपको बता दें कि United Nation के प्रमुख एंटोनियो गुटेरस, इनके जो प्रवक्ता है स्टीफन डुजारिक, इन्होंने भी इस बात का समर्थन किया है कि mohammed zubair इन्हें रिहा किया जाए। उन्होंने अपने अपने मीडिया से बात करते हुए यह भारत के mohammed zubair के बारे में यह कहा है, पत्रकारों को उनके लिखने, ट्वीट करने और कहने पर जेल नहीं होना चाहिए। यह महत्वपूर्ण है कि लोगों को अनुमति दी जाए किसी भी उत्पीड़न की धमकी के बिना खुद को स्वतंत्र रूप से वह व्यक्त कर सके। उन्होंने पत्रकारों को लेकर यह बात कही है और mohammed zubair को लेकर यह बात कही है। इतना ही नहीं, गुजरात दंगे मामलों पर नरेंद्र मोदी को जो सुप्रीम कोर्ट ने क्लीन चिट दिया है, उसके बाद अमित शाह का एक बयान जारी हुआ और उसके पश्चात गुजरात की जो पत्रकार है तीस्ता सीतलवाड़, इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। और इस बात को लेकर भी United Nation के प्रवक्ता ने अपनी प्रतिक्रिया दी है और यह इस बात को लेकर भी उनका कहना है कि भारत के अंदर डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी में अभिव्यक्ति की आजादी है और पत्रकारों को अभिव्यक्ति की आजादी होनी चाहिए। तो तो आपको बता दें United Nation के प्रवक्ताओं का यह कहना है कि भारत की भारत के अंदर पत्रकारों को अभिव्यक्ति की आजादी नहीं है।
इतना ही नहीं, आपको यह भी बता दें कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2022 का जो सर्वे है, जो सूचकांक है, उसमें अब भारत का जो क्रमांक है वह फिसल कर फिर से नीचे आ गया है। आपको बता दें कि 2021 में वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स के अंदर 2021 में भारत 142वें स्थान पर था और अब इन इस इंडेक्स इस वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में 180 देश देशों के नाम शामिल है, जिसमें से भारत भी शामिल है। और इस इन 180 देशों में भारत का अब जो स्थान था 2021 के अंदर यह 142वां था और अब वह गिरकर और यह फिसल कर 150वें स्थान पर आ गया है। यह आपको जानकर यहाँ आश्चर्य होगा कि जो रवंडा देश है वो 136वें स्थान पर है, लीबिया यह 143वें स्थान पर है और श्रीलंका 146वें। इन तीनों देशों से भी जो हम आपको इन देशों के नाम बता रहे हैं जहां पर डेमोक्रेसी उतनी मजबूत नहीं है जितनी मजबूत भारत के अंदर है। लेकिन बावजूद इसके अभिव्यक्ति की आजादी में कहो या पत्रकारों के साथ जो व्यवहार होता है उन तमाम इंडेक्स के अंदर कहो तो भारत का जो नंबर है जो पहले 142 स्थान पर था अब वो 150वें स्थान पर आ गया है की है। यह बता दें कि संपूर्ण देश के अंदर लगातार पत्रकारों पर जो है वो हमले हो रहे हैं और सरकारी यंत्रणा का दुरुपयोग करते हुए पत्रकारों की अभिव्यक्ति को भी छीना जा रहा है और इस बात को भारत के अंदर जो है कई लोग नहीं समझ पा रहे हैं, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इन तमाम चीजों की निंदा हो रही है। इन तमाम घटनाओं को लेकर आवाज उठाई जा रही है और प्रतिक्रिया भी दी जा रही है। संपूर्ण देश को पता है, संपूर्ण दुनिया को पता है कि भारत यह एक लोकतांत्रिक देश है और इस देश के अंदर आर्टिकल 19 के तहत सभी को अपने विचार व्यक्त करने की आजादी है, सभी को बोलने की और वो क्या सोचता है यह एक्सप्रेस करने की आजादी है, इसे जिसे अभिव्यक्ति की आजादी कहते हैं। और इस अभिव्यक्ति की आजादी के तहत पत्रकार अपने विचार व्यक्त कर सकते हैं, वह लिख सकते हैं, वह बोल सकते हैं। लेकिन अब यह जो भाव, यह जो सांप्रदायिक राजनीति के तहत भावना आहत होने का जो मामला है लगातार तूल पकड़ रहा है और इसके इसी के आधार पर कई पत्रकारों को जो है वो निशाना बनाया जा रहा है और एक तरह से एक तानाशाही रवैया जो है पत्रकारों के साथ अपनाया जा रहा है। और इन तमाम बातों को लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत सरकार की, मोदी सरकार की निंदा हो रही है और डेमोक्रेसी की जो धज्जियां यहाँ पर मोदी सरकार उड़ा रही है, तमाम बातों को लेकर अब देश और दुनिया में मोदी सरकार एक्सपोज होते हुए नजर आ रहा है। इस संदर्भ में आपका क्या ख्याल है, आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। बने रहे the think पर। जय भीम, जय भारत।